नमस्कार, nakshtra duniya चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मित्रों, आज के वीडियो में हम केंद्र के भावों में और त्रिकोण के भावों में केतु ग्रह के क्या फल होंगे इस पर चर्चा करने वाले हैं। इसके अलावा केतु ग्रह किन लग्नों में कारक होकर या फिर किन लग्नों में अच्छा प्रभाव देता है, किन राशियों में अच्छा प्रभाव देता है, किन परिस्थितियों में अच्छा अथवा बुरा प्रभाव देता है, इन सभी बातों का विचार आज के वीडियो में हम विस्तार पूर्वक करने वाले हैं। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, वीडियो ज्ञानवर्धक लगे तो लाइक भी करें। आइए शुरू करते हैं। मित्रों, सबसे पहले हम विचार करेंगे केंद्र के घरों में केतु ग्रह के क्या फल होते हैं, फिर विचार करेंगे हम त्रिकोण के घरों में केतु के फलों के विषय में। इसके पश्चात अंत में हम केतु ग्रह से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को जानने वाले हैं, तो कृपया वीडियो पूरा अवश्य देखें, क्योंकि यदि आप बीच में स्किप करते हैं तो महत्वपूर्ण जानकारियों को खो देंगे। आइए सबसे पहले हम विचार करते हैं केतु के विषय में। देखिए, केतु ग्रह वास्तव में एक विच्छेदात्मक ग्रह है। केतु बंधन का कारक ग्रह है, रहस्यमयी प्रकृति का ग्रह है। यदि केतु का संबंध छठवें भाव से बन जाए तो जातक की बीमारियां समझ में नहीं आती, रोग समझ में नहीं आते। लग्न में बैठ जाए तो जातक कई बार ये समझ नहीं पाता कि उसे करना क्या है। हालांकि ज्योतिष शास्त्र में केतु को मोक्ष का कारक ग्रह भी मान, माना गया है, परंतु आप देखें कि केतु यदि कुंडली के बारहवें भाव में जब कभी भी बैठता है तो जातक एकांत की तरफ ज्यादा जाता है। चाहे केतु स्वयं बैठ जाए ट्वेल्थ हाउस में या फिर केतु की कोई भी दृष्टि पड़ जाए, जैसे कि इसकी तीन दृष्टियां होती है, पांचवी दृष्टि, सातवीं दृष्टि और नवीं दृष्टि। केतु का संबंध यदि कुंडली के बारहवें भाव से बनता है तो जातक को एकांत ज्यादा पसंद होता है। इसके अलावा केतु अलगाव का भी कारक है, अकस्मात का कारक है। केतु का संबंध यदि अष्टम भाव से बनता है तो आकस्मिकता बढ़ाता है। केतु मलिनताओं का कारक है, अलगाव का कारक है। अब सवाल उठता है कि क्या केतु क्या हमेशा बुरे फल देगा? नहीं, ऐसा नहीं है। केतु हमें अच्छे फल भी देता है और बुरे फल भी देता है। इसे ही समझने का प्रयास आज के वीडियो में हम करेंगे। सबसे पहले आप ये देखें कि केतु ग्रह किस राशि में बैठा हुआ है। केतु ग्रह यदि नौ नंबर की राशि में बैठा हुआ है, यानी धनु राशि में बैठा हुआ है, तो इस राशि में केतु के अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। उच्च का ये माना जाता है यदि मंगल कुंडली के अंदर कारक ग्रह हो और केतु ग्रह किसी शुभ ग्रह के प्रभाव में हो, युति प्रभाव में या फिर दृष्टि प्रभाव में। युति प्रभाव में होगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा यदि शुभ ग्रहों के साथ होगा, क्योंकि केतु एक वायु तत्वीय ग्रह है जिसके पास सिर नहीं है, धड़ है, ठीक है, यानी उसे ये नहीं पता कि करना क्या है, लेकिन उसके पास ताकत है, बल है, और जिस ग्रह के साथ बैठेगा उसके बल को ये बढ़ा देगा। अब वह अच्छे ग्रह के साथ बैठेगा तो अच्छे बल को बढ़ाएगा, यदि बुरे ग्रह के साथ बैठेगा तो बुरे बल, बुरे ग्रह के बल को भी बढ़ा सकता है। अब आप देखिए कि केतु यदि किसी भी राशि में बैठा हुआ है, वहां पर राशि का अंक यदि तीन लिखा मिल जाए तो समझ लीजिए कि केतु ग्रह अपनी नीच राशि में बैठे हुए हैं। अब नीच राशि से में बैठे हुए ग्रह से आप अच्छे फलों की उम्मीद नहीं कर सकते।
केतु ग्रह की दशा अंतर्दशा कष्टदायक हो सकती है ऐसे जातकों की कुंडली में, यदि केतु ग्रह की नीचता भंग ना हो और केतु ग्रह नीच राशि का हो जाए और नीच का केतु जिस भी ग्रह पर दृष्टि प्रभाव डालेगा तो समझ लीजिए कि केतु की महादशा में जब उस ग्रह की अंतर्दशा आएगी तो उस भाव से संबंधित या फिर उस ग्रह से संबंधित कोई ना कोई दिक्कत परेशानियों की तरफ ये सूचना देता है। ऐसा कुंडली विश्लेषणों के दौरान अध्ययनों में पाया गया है। अब मान लीजिए कि केतु ग्रह किसी भी भाव में यदि बैठे हुए हैं, वहां पर राशि का अंक यदि बारह लिखा हुआ है तो समझ लीजिए कि केतु अपनी स्वराशि में बैठा हुआ है। देखिए, केतु की स्वयं की कोई राशि नहीं होती है, लेकिन मीन राशि को वो खुद की राशि मानता है। इसके अलावा केतु ग्रह कुंडली के दूसरे भाव में और कुंडली के आठवें भाव में भाव कारक ग्रह माने जाते हैं। अच्छा रिजल्ट यहाँ पर ये देंगे यदि ये कुंडली में कारक ग्रह बन रहा हो, किसी शुभ ग्रह के साथ बैठे हुए हों तब, अन्यथा नहीं। आइए आप एक एक करके विचार करते हैं। सबसे पहले हम कि लग्न भाव में केतु के क्या फल होंगे, इसके पश्चात अलग अलग भावों में एक एक करके विचार कर लेते हैं। मित्रों, सामान्यतः यदि केतु ग्रह लग्न भाव में बैठे हुए हैं और अकेले बैठे हुए हैं, ठीक है, अकेले बैठे हुए हैं और नीच राशि के हो सकते हैं या फिर शत्रु राशि के हो सकते हैं, अकारक ग्रह बनकर यदि बैठे, अकारक का तात्पर्य है कि मंगल ग्रह यदि कुंडली में कारक ना हो और केतु ग्रह नीच राशि के या फिर शत्रु राशि के या अकेले हों, तो ऐसी परिस्थिति में क्योंकि लग्न से विचार करते हैं, मस्तिष्क का भी विचार होता है यहाँ से, तो ये मन को भटकाता है। यानी केतु लग्न में हो या चंद्रमा पर दृष्टि प्रभाव दिखा रहा हो या पंचम में दृष्टि प्रभाव दिखा रहा हो या पंचम भाव में हो, ठीक है, तो मन को ये भटकाता है। जातक के विचार अस्थिर बने रह सकते हैं, किस मात्रा में रहेंगे निर्भर करेगा कि केतु ग्रह के पास बल कितना है, ये जरूर देख लीजिएगा। जातक भय से ग्रसित रह सकता है, जरा यानी कह सकते हैं कि काल्पनिक भय जिसका वास्तविकता से कोई लेना देना नहीं, काल्पनिक भय जीवन के अंदर बना रह सकता है, मन के अंदर बना रह सकता है। हालांकि ऐसा जातक उसे बयान नहीं कर पाएगा, लेकिन मन में वह स्वयं महसूस कर पाएगा कि वह किसी भी कारणवश अज्ञात कारणों से भयभीत हो रहा है। यदि लग्न में ये बैठ जाए तो जातक चंचल किस्म का भी हो सकता है, कभी कुछ करेगा तो कभी कुछ करने का मन करेगा, यानी एक बात पर वो अडिग नहीं रह पाएगा। इस प्रकार की स्थिति बनती है विशेष रूप से दशा अंतर्दशा के दौरान। आर्थिक स्थिति भी थोड़ी कमजोर रह सकती है यदि कुंडली में धनेश अथवा लाभेश अथवा गुरु की स्थिति कमजोर हो तब। इसके अलावा लग्न भाव में जब केतु बैठेंगे तो उनकी पांचवी दृष्टि पंचम भाव पर जाएगी। संतान होने में परेशानी या फिर संतान के साथ निभने में परेशानी, कह सकते हैं कि संतान के साथ वैचारिक मतभेद बने रहें, इस प्रकार की स्थितियां बन सकती है। शिक्षा काल के दौरान, जैसे कि मान लीजिए शिक्षा प्रारंभ करी है या फिर मध्यकाल के दौरान यानी जातक शिक्षा प्राप्त कर रहा है या जातिका शिक्षा प्राप्त कर रही है, उस दौरान केतु की अंतर्दशा आ जाए या महादशा आ जाए, तो ऐसी परिस्थिति में शिक्षा में बाधा, शिक्षा में उतार चढ़ाव, देरी विलंब बन सकता है।
अब केतु ग्रह की सातवीं दृष्टि सप्तम भाव पर जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर यह देखना होगा कि सप्तमेश कहाँ बैठा हुआ है। यदि सप्तमेश कुंडली में कमजोर हो और सप्तम भाव पापक ग्रहों के प्रभाव में हो, अब केतु यदि मान लीजिए कारक ग्रह कुंडली का नहीं है और बलवान होकर बैठा हुआ है, नीच राशि का होकर बैठा हुआ है, तो दशा अंतर्दशा के दौरान वैवाहिक दिक्कतें, परेशानियां कुछ हद तक रह सकती हैं, इस बात की तरफ ही संकेत मिलता है। अब मान लीजिए कि सप्तमेश ग्रह ही सप्तम भाव के अंदर बैठा हुआ है, शुक्र ग्रह बैठे हुए हैं या शुक्र की दृष्टि पड़ रही है अथवा गुरु का संबंध कुंडली के सप्तम भाव से हो जाए, तो ऐसी कोई दिक्कतें सामान्यतः फिर नहीं रहती, ठीक है, या फिर कम मात्रा में रहती है। केतु जब लग्न में बैठेंगे तो इनकी नवी दृष्टि कुंडली के नवे भाव पर जाएगी, यानी भाग्य भाव पर जाएगी। तो धर्म कर्म में हालांकि केतु की दृष्टि नवम भाव से जब बनती है तो धर्म कर्म में ज़्यादा रुचि लेता है, लेकिन रिश्तों में थोड़ा सा खटास हो सकता है। जैसे कि नवम भाव से हम पिता का विचार भी करते हैं, हालांकि दसम भाव भी इसके लिए देखा जाता है, तो पिता के साथ मतभेद होना, वैचारिक मतभेद, ठीक है, या फिर भाग्य का लाभ देरी से प्राप्त होना, निराशावादी विचार जातक के मन में जन्म ले सकें या जन्म लेते हों, नकारात्मक विचारों से मन ग्रसित रहता हो, तो इस प्रकार की कुछ स्थितियां बन सकती हैं, बन सकती हैं इसलिए क्योंकि लग्न भाव पर जब केतु बैठेंगे तो आपको ये भी तो देखना होगा कि लग्नेश कहाँ बैठा हुआ है और लग्न भाव पर किन ग्रहों का प्रभाव है। मान लीजिए केतु गुरु के साथ बैठ जाए तो ऐसी परिस्थिति में जातक के विचार जो अस्थिर की हम बात कर रहे थे उसमें कहीं ना कहीं कंट्रोल होता है, कहीं ना कहीं वो नियंत्रित होते हैं। हालांकि अंत वीडियो के अंत में हम केतु से संबंधित तथ्यात्मक विषयों पर विचार करेंगे ताकि आप ये समझ पाएंगे आसानी से कि केतु वास्तव में खराब रिजल्ट ही देगा या अच्छे भी रिजल्ट देता है। आइए अब बात करते हैं कि केतु ग्रह यदि कुंडली के चतुर्थ भाव में बैठे हों तो किस प्रकार के फल मिल सकते हैं। मित्रों, केतु ग्रह कुंडली के चतुर्थ भाव में यदि बैठ जाएं, यदि ये वृश्चिक राशि में या फिर अपनी उच्च राशि में बैठे हुए हों तब कोई सामान्यता परेशानी नहीं, लेकिन मान लीजिए नीच राशि या शत्रु राशि के होकर यदि बैठ जाएं तो ऐसी परिस्थिति में जातक चंचल स्वभाव वाला हो सकता है, अधिक बोलने वाला हो सकता है, इस बात की संभावना बनती है। आर्थिक परेशानियां या परिवार में थोड़ा सा वैचारिक मतभेद वाली स्थिति रह सकती है। घर परिवार में किसी न किसी प्रकार की चिंता बनी रहे, इस प्रकार की स्थितियां भी निर्मित हो सकती हैं। जातक हृदय से थोड़ा सा दुखी रहे, परेशान रहे, विशेष रूप से दशा अंतर्दशा के दौरान, तो इस प्रकार की स्थितियां निर्मित हो सकती हैं। जब केतु ग्रह कुंडली के चतुर्थ भाव में बैठेंगे तो अपनी पांचवी दृष्टि से कुंडली के अष्टम भाव को देखेंगे। अष्टम भाव से हम अकस्मात चीज़ों का विचार भी करते हैं, हालांकि यहाँ से ज्योतिष शास्त्र या फिर रहस्यात्मक चीज़ों में ऋषियों का विचार भी हम करते हैं, तो इन चीज़ों में जातक की रुचियां हो सकती हैं। आकस्मिक धन लाभ भी ये करा सकते हैं यदि ये वृश्चिक राशि के होकर बैठ जाएं, मंगल कुंडली में कारक ग्रह हों और केतु शुभ ग्रहों के प्रभाव में हो तब, अन्यथा ये आकस्मिक हानि की संख्या, हानि की तरफ भी संकेत देते हैं, यानी आकस्मिक धन हानि की हम बात विशेष रूप से कर रहे हैं।
इसके अलावा केतु ग्रह जब कुंडली के चतुर्थ भाव में बैठते हैं तो उनकी सातवीं दृष्टि दसम भाव पर जाएगी, तो कार्य क्षेत्र में दिक्कत, कार्य क्षेत्र में परेशानी उस समय विशेष में दशा अंतर्दशा के दौरान जब केतु की महादशा या अंतर्दशा चल रही हो तब कार्य क्षेत्र में दिक्कत या परेशानी की तरफ यह सूचना देता है। पिता के साथ अथवा माता के साथ वैचारिक मतभेद बने रहें, इस बात की संभावना भी बनती है यदि कुंडली में ये नकारात्मक प्रभाव दे रहे हो तब। यदि केतु ग्रह की केतु ग्रह चतुर्थ भाव में बैठते हैं तो उनकी नवी दृष्टि कुंडली के बारहवें भाव पर जाएगी, जहां से हम एक अकेलापन, वैराग्य का विचार करते हैं। ठीक है, तो इन चीज़ों की तरफ जातक का झुकाव हो सकता है। यदि कुंडली में कारक ग्रह बनकर यदि केतु ग्रह बैठे हों तो जातक एकांत तो पसंद करेगा, लेकिन जातक जो है धार्मिक चीज़ों में भी रुचि लेगा और धार्मिकता का गुण जातक के अंदर पाया जाता है। हम ऐसा नहीं बोल सकते कि अकेलापन की तरफ जातक जाएगा, लेकिन विरक्ति की तरफ जाएगा। हालांकि केतु का संबंध जब भी बारहवें भाव से बनता है तो जातक एकांत पसंद करता है, ऐसा देखा गया है। कारक ग्रह बनकर यदि बैठे हुए हैं, धर्म भाव मजबूत है और गुरु ग्रह की कुंडली, गुरु ग्रह कुंडली के अंदर मजबूत बनकर बैठे हुए हैं, तो ऐसी परिस्थिति में जातक धार्मिक क्षेत्रों में रुचि लेगा। संन्यास की तरफ भी जातक जा सकता है यदि गुरु का संबंध कुंडली के नवम भाव से बन रहा हो और केतु शुभ बनकर यदि बैठे हुए हों तब। आइए अब विचार करते हैं कि केतु यदि कुंडली के सप्तम भाव में बैठ जाएं तो किस प्रकार के फल मिल सकते हैं। मित्रों, केतु ग्रह यदि कुंडली के सप्तम भाव में बैठ जाएं तो किस प्रकार के फल मिल सकते हैं, आइए विचार करते हैं। देखिए, केतु ग्रह यदि कुंडली के सप्तम भाव में बैठेंगे, नीच राशि, शत्रु राशि के होकर या अकारक ग्रह बनकर, तो ऐसी परिस्थिति में वैवाहिक जीवन या फिर व्यावसायिक जीवन में उतार चढ़ाव की स्थिति बन सकती है। किए गए कार्यों का समय पर लाभ ना मिल पाए या फिर उस समय विशेष में जातक सही निर्णय ना कर पाए। ठीक है, मान लीजिए कि केतु ग्रह शुभ ग्रह के साथ यदि बैठ जाए, कारक ग्रह बनकर बैठ जाए, तो इस प्रकार की सामान्यतः परेशानियां नहीं होती। लेकिन संपूर्ण वस्तु स्थिति को ध्यान में रखते हुए ही हम ये तय कर पाएंगे कि केतु के रिजल्ट क्या होंगे। मित्रों, केतु कुंडली के दसम भाव के अंदर यदि बैठ जाते हैं तो यदि कारक ग्रह बनकर बैठे हों तब तो ठीक, और मान लीजिए नीच राशि या शत्रु राशि के होकर बैठ जाएं तो कार्य क्षेत्र में उतार चढ़ाव की स्थिति बन सकती है। धन बचाने में जातक को परेशानियों का अनुभव हो या पारिवारिक जीवन में अथवा कार्यस्थल में कोई ना कोई दिक्कत परेशानियां बनी रहे, इस बात की तरफ ये सूचना देता है। यदि केतु की दशा अंतर्दशा के दौरान मान लीजिए केतु अकारक बन रहे हों और पीड़ित हो रहे हों, ठीक है, अकारक हों और छठे भाव के स्वामी की स्थिति कमजोर हो, लग्न लग्नेश भी कमजोर पड़ रहे हों और केतु की दृष्टि कुंडली के छठे भाव पर जाएगी, क्योंकि दसम भाव में जब ये बैठेंगे तो इनकी नवी दृष्टि, तो उस दौरान यदि कोई बीमारी होती तो आसानी से पकड़ में ना आना, इस प्रकार की दिक्कतें रह सकती हैं। यदि इस प्रकार की वास्तविक परेशानियों का अनुभव हो तब आप केतु से संबंधित उपाय कर सकते हैं ताकि नकारात्मक प्रभाव में कमी लाई जा सके। मित्रों, अभी हमने केंद्र के घरों में केतु के क्या फल होंगे इन पर चर्चा की। आइए विचार करते हैं कि त्रिकोण के भावों में केतु ग्रह के क्या फल हो सकते हैं। मित्रों, केतु ग्रह यदि कुंडली के पंचम भाव में बैठ जाएं तो पंचम भाव है शिक्षा और संतान का भाव। केतु यदि पंचम में बैठेंगे तो जातक अपने जातक की बुद्धि अस्थिर रह सकती है, इसकी एक संभावना बनती है, विशेष रूप से केतु की दशा अंतर्दशा के दौरान, यानी अपने विवेक का वो सही इस्तेमाल ना कर पाए, इस प्रकार की सिचुएशन क्रिएट हो सकती है यदि ये नीच राशि या शत्रु राशि के होकर बैठे हुए हों और पीड़ित हो जाएं। अब मान लीजिए कि ये कारक ग्रह बनकर यदि बैठते हैं तो इस प्रकार की सामान्यतः दिक्कत नहीं रहती, या कह सकते हैं कि कम मात्रा में इस प्रकार की स्थितियों से उसे दो चार होना पड़ सकता है, क्योंकि पंचमेश और पंचमेश की स्थिति, बुध की स्थिति हमें देखनी होगी कुंडली के अंदर। केतु जब पंचम में बैठेंगे तो जातक धार्मिक क्षेत्रों में हालांकि रुचि लेगा, क्योंकि केतु मोक्ष का कारक ग्रह भी है और इसकी पांचवी दृष्टि धर्म भाव पर पड़ेगी, यानी भाग्य भाव पर पड़ेगी, तो जातक धर्म कर्म में रुचि ले सकता है, इस बात की संभावना बनती है। इसके अलावा केतु जब पंचम में बैठेंगे तो कहीं ना कहीं संतान के साथ मतभेद होना, वैचारिक मतभेद होना, या शिक्षा इत्यादि के दौरान यदि दशा अंतर्दशा आती है तो शिक्षा में विलंब, देरी, ठीक है, इस प्रकार की संभावना बन सकती हैं। केतु की नवी दृष्टि लग्न भाव पर पड़ने के कारण सही निर्णय ना कर पाना, इस प्रकार की स्थिति बन सकती है। हालांकि आपको ये देखना होगा कि केतु ग्रह पर किन ग्रहों का प्रभाव है, केतु किन ग्रहों के साथ बैठा है, इसके बाद ही ये तय कर पाएंगे कि वास्तव में केतु के अच्छे फल मिलेंगे अथवा थोड़े से खराब। आइए विचार करते हैं कि केतु यदि कुंडली के भाग्य भाव यानी धर्म भाव में बैठ जाएं तो किस प्रकार के फल मिल सकते हैं। मित्रों, केतु ग्रह यदि कुंडली के धर्म भाव यानी भाग्य भाव में बैठते हैं तो जातक धार्मिक होगा, धार्मिक विचार धार्मिक विचारों का धनी होगा, यदि नीच राशि के नहीं होना चाहिए, ध्यान रखिएगा, ठीक है। और मंगल कुंडली में कारक होना चाहिए, तो जातक धार्मिक भी होगा, धर्म कर्म में रुचि भी लेगा, हालांकि विचारों में थोड़ा बहुत भटकाव रह सकता है और किसी भी मतलब कुछ व्यर्थ के कार्यों की तरफ भी जातक जा सकता है, यानी व्यर्थ की दौड़ धूप करवा सकता है ऐसा केतु। हालांकि जातक धार्मिक यात्राएं करेगा, गुरु के प्रभाव में यदि केतु ग्रह हैं तो ये मोक्ष का कारण भी बनता है। मित्रों, अभी हमने केंद्र और त्रिकोण के भावों में केतु ग्रह के संभावित क्या फल हो सकते हैं इस पर चर्चा की। आइए अब जानते हैं कि केतु से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य कि केतु वास्तव में किन ग्रहों के साथ क्या फल दे सकते हैं। मित्रों, आइए अब केतु से संबंधित कुछ तथ्यों पर हम विचार कर लेते हैं। देखिए, किसी भी लग्न की आपकी कुंडली हो सकती है। केतु ग्रह जिस भाव में बैठे हुए हैं वहां पर राशि देखें। यदि केतु ग्रह वृश्चिक राशि में बैठे हुए हैं और मंगल कुंडली में कारक ग्रह हो और केतु शुभ ग्रहों के प्रभाव में हो तो केतु ग्रह सामान्यतः अच्छा रिजल्ट देते हैं अपनी दशा अथवा अंतर्दशा के दौरान। हालांकि आपको भावों पर भी विचार करना होगा कि शुभ भावों के अंदर यदि बैठ जाएं और वृश्चिक राशि में बैठें, मंगल कुंडली में कारक हो और केतु शुभ ग्रहों के प्रभाव में हो, तो ऐसी स्थिति में केतु ग्रह के सामान्यतः शुभ फल मिलते हैं। दूसरे तथ्य पर बात करते हैं। देखिए, केतु ग्रह का संबंध यदि कुंडली के अष्टम भाव से हो जाता है, यानी आठवें भाव में केतु ग्रह बैठ जाएं या फिर कुंडली के दूसरे भाव में केतु ग्रह बैठ जाएं, ठीक है, यानी कुल मिलाकर दृष्टि प्रभाव हो जाए या फिर केतु स्वयं बैठ जाए अष्टम भाव के अंदर, तो अष्टम भाव में यदि केतु ग्रह बैठते हैं तो यहाँ पर किसी न किसी प्रकार का थोड़ा बहुत रोग जो आसानी से पकड़ में ना आए, इस प्रकार की स्थितियां बन सकती हैं।
ठीक है, यदि कुंडली में कारक ग्रह ना बन रहे हो तब। इसके अलावा जिस भी भाव में केतु ग्रह बैठेंगे उस भाव में अस्थिरता लाने का प्रयास, अस्थिरता लाते हैं। थोड़ी बहुत अस्थिरता, थोड़ी बहुत परेशानी बनी रहती है। जैसे लग्न में बैठेंगे तो मानसिक अस्थिरता, चतुर्थ में बैठेंगे तो चतुर्थ भाव क्योंकि माता पिता वाला घर है तो यहाँ पर किसी प्रकार की थोड़ी बहुत दिक्कत परेशानी हो उसकी सूचना देते हैं। केतु मान लीजिए कुंडली के दसम भाव में बैठ जाएं तो यहाँ पर अस्थिरता ला देंगे, कार्य क्षेत्र में अस्थिरता ला देंगे। तो ये गुण है केतु का, जिस भी भाव में बैठेंगे उस भाव से संबंधित कुछ ना कुछ थोड़ी बहुत अस्थिरता ये ला ही देते हैं या लाते हैं। अगली बात पर विचार करते हैं। केतु ग्रह किसी भी भाव में बैठे हुए हों, वहां पर मान लीजिए इनके साथ गुरु ग्रह बैठ जाए, यानी गुरु के साथ इनकी युति बन जाए, ठीक है। अब ये किसी भी राशि में क्यों ना बैठे हों, केतु के साथ यदि गुरु बैठते हैं आ, लेकिन नीच राशि के नहीं होने चाहिए, तो गुरु के साथ केतु ग्रह जब बैठेंगे तो अच्छा रिजल्ट देंगे। हालांकि गुरु चांडाल योग का निर्माण बने होगा, लेकिन आ, गुरु के कारण आ, केतु आ, क्योंकि केतु ग्रह के बल को बढ़ा देते हैं, ठीक है, तो गुरु के साथ बैठे हुए केतु अच्छा रिजल्ट देंगे। और क्योंकि गुरु ज्ञान के कारक है, धर्म के कारक हैं, केतु को मोक्ष का कारक ग्रह माना गया, तो गुरु के साथ जब केतु बैठेंगे तो सामान्यतः अच्छा रिजल्ट देंगे, बशर्ते कि ये पीड़ित ना हो रहे हो, नीच राशि या शत्रु राशि के होकर ना बैठे हुए हों। आइए अगली बात पर विचार करते हैं। केतु ग्रह मान लीजिए किसी भी भाव में यदि बैठे हुए हैं और मंगल ग्रह के साथ बैठ जाएं, और मंगल ग्रह या फिर मंगल के साथ बैठ जाएं या मंगल ग्रह की कुंडली में स्थिति शुभ हो, केतु नीच राशि के नहीं होना चाहिए हालांकि, तो ऐसी परिस्थिति में मंगल के शुभ होने पर केतु भी सामान्यतः अच्छा रिजल्ट देते हैं, इस बात की संभावना बनती है। हालांकि इसके लिए कुंडली का विश्लेषण आवश्यक हो जाता है। मित्रों, केतु का संबंध कुंडली के नब्बे भाव से या कुंडली के बारहवें भाव से बनता है तो ये शुभ माना गया है, विशेष रूप से धार्मिक दृष्टिकोण के हिसाब से। जातक धर्म कर्म में रुचि लेने वाला और मोक्ष प्रदायक ग्रह क्योंकि केतु को माना जाता है, यदि केतु का संबंध कुंडली के बारहवें भाव से बनता है, बशर्ते कि केतु कुंडली के अंदर शुभ होकर बैठे हुए हों, नीच राशि शत्रु राशि के ना हो और मंगल कुंडली में कारक ग्रह होने चाहिए। केतु का संबंध जब कभी भी कुंडली के धन भाव से या फिर लाभ भाव से बनता है, धन भाव से और लाभ भाव से बनता है, और केतु की यदि धन भाव या फिर लाभ भाव के स्वामी यानी धनेश और लाभेश के साथ तात्कालिक मित्रता हो जाए तो ऐसी परिस्थिति में ये आकस्मिक धन लाभ भी कराता है। केतु की अगली बात को समझते हैं। देखिए, केतु और बुध, केतु और बुध जिस भी भाव में बैठेंगे उसमें बुध की ये क्षमता को बढ़ा देगा, लेकिन बुध खुद की राशि में बैठे हुए होने चाहिए। ठीक है, जिस भी भाव में केतु और बुध साथ में बैठेंगे तो बुध ग्रह की क्षमता को ये बढ़ाने का काम ही करते हैं, लेकिन बुध नीच राशि या शत्रु राशि के नहीं होना चाहिए, क्योंकि यदि स्वयं की राशि या फिर उच्च राशि के होकर यदि बैठेंगे तो शुभ प्रभाव में बढ़ोतरी होगी। आइए अगली बात को समझते हैं। गुरु और केतु का संबंध यदि कुंडली के छठे भाव से हो जाए, ठीक है, गुरु और केतु कुंडली के छठे भाव में आकर बैठ जाएं या फिर इनका संबंध कुंडली के छठे भाव से हो जाए तो ये स्थिति भी शुभ मानी गई है। किस दृष्टि से? जातक को एक अच्छा कूटनीतिज्ञ बनाता है। इसके अलावा केतु ग्रह और लाभेश या धनेश, केतु ग्रह लाभेश या धनेश के साथ बैठ जाए तो ये स्थिति शुभ मानी गई है। लाभेश के साथ धन भाव में या धनेश के साथ लाभ भाव में बैठ जाए तो ये स्थिति धन प्रदायक मानी गई है। काफी अच्छा रिजल्ट देखा जा सकता है। केतु कुंडली में कारक होना चाहिए। लेकिन केतु ग्रह यदि के साथ कोई स्वराशि का ग्रह यदि बैठ जाए, फिर सुनिए, यदि कोई केतु, यदि कोई ग्रह केतु के साथ बैठा हो और वह ग्रह खुद की राशि में बैठा हो तो केतु उसके बल को कई गुना बढ़ा देते हैं। तो ये कुछ बातें थी जो आज के वीडियो में मैंने आपके सामने रखने का इसे प्रयास किया। मित्रों, कार्यक्रम ज्ञानवर्धक लगा हो तो लाइक करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद।